Welcome back, आप सबों का स्वागत है आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। अंग्रेजी के रोमांचक और मज़ेदार वीडियो आप इस चैनल के माध्यम से देख रहे हैं और आप में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी मिल रहा है अंग्रेजी को सीखने को लेकर के। तो उसी कड़ी को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। एक अलग और रोमांचक तरीके से हम अंग्रेजी सीखते हैं कि कैसे हम लोग बच्चों का अपना या आसपास क्षेत्रों का नाम लिखते हैं और मात्रा के साथ मिला करके। वीडियो को एंड तक देखना बहुत ही रोचक। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, वीडियो को ज़रूर से ज़रूर एंड तक देखना, आपको रोचक जानकारी मिलेगी, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले हिंदी मात्राएं इंग्लिश में और <clears throat> नाम कैसे लिखेंगे हम लोग बाद में देखेंगे। सबसे पहले हिंदी मात्राएं इंग्लिश में हम लोग कैसे लिखेंगे। देखो, आकार का ए, ये हर सही कार आई, दीर्घ इकार का होता है डबल ई। अब जैसे मैं लिख रहा हूँ, आप इसे ज़रूर से ज़रूर अपने कॉपी में नोट कर लेंगे, तब आगे जो है मैं जो बताने जा रहा हूँ वो आसानी हो जाएगी। ये देखिए, यू होता है, दीर्घ उ का डबल ओ होता है, री का आर आई होता है, ए का ई होता है, डबल ए कर का ए और आई होता है, ठीक है। ओ कर का ओ होता है, डबल ओ कर का ए यू होता है या ओ यू, दोनों में से किसी एक को लगा सकते हैं। और अनुस्वार का ए और एन होता है, और विसर्ग का ए और एच होता है। <clears throat> आप सबसे पहले आप इसको अपने कॉपी में ज़रूर से ज़रूर नोट कर लो। आप थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, वीडियो को पॉज करो, इसे अपने कॉपी में लिखो, तब आप अगला पार्ट को आप समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला पार्ट जाता है जाते हैं। <clears throat> अब नाम हम लोग देखते हैं कैसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ क्या लिखा है, काका। क का क्या होता है, के। आकार का देखो यहाँ पे, आकार का क्या होता है, ए, ठीक है। फिर क का के, आकार का क्या होता है, ए। देख लो काका, सिंपल सिंपल है, काका को आपने लिख लिया यहाँ पे। <clears throat> चलिए मामा, मौ का क्या होता है, एम। अब देखो आकार का क्या है, ए। फिर मौ का क्या होता है, एम। आकार का क्या है, ए, मामा, सिंपल है ना। अब देखो बाबा, ब का होता है बी। अब देखो आकार का क्या है, ए। फिर ब का होता है बी, आकार का क्या है, देख लो यहाँ पे ए, बाबा। सिंपल तरीका है ना। चलिए <clears throat> राधा, र का होता है आर और आकार का होता है ए, और धा का होता है डी एच और फिर आकार का होता है ए, राधा, ठीक है। चलिए कितना आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, इसको पहले आप ज़रूर से ज़रूर नोट कर लेंगे, है ना। बहुत ही रोचक ये वीडियो होने जा रही है। चलिए अब आगे हम लोग देखते हैं पीरी। देखो पीरी, सबसे पहले देखिए यहाँ पे पीरी जो है सबसे पहले प का क्या होता है, प का होता है पी। अब देखो ये हर सही कार का है। अब देखो हर सही कार का क्या होता है, देख लो आई होता है। क्या होता है, आई, ठीक है, आई होता है। और रॉ का क्या होता है, आर। और ये दीर्घ ही है। अब देखो दीर्घ कार का क्या होता है, ई। इसलिए मैं बोल रहा था इसको आप नोट कर लेंगे। <clears throat> देख लो पीरी, ठीक है। सीरी, सौ का एस, हर सही कर का आई, रॉ का आर और दीर्घ ही कर का डबल ई, ठीक है। चलिए सीरी। मिली, मौ का एम, हर सही कर का आई, लौ का एल और दीर्घ ही कर का डबल ई। देख पा रहे हैं ऊपर आप देख लीजिए हर सही कर का ये, दीर्घ कर का ये, मतलब इधर से जो है उसको आई और इधर से जो है उसको डबल ई। चलिए गिरी, गौ का जी और हर्षी कर का आई, रॉ का आर और दीर्घ कर का डबल ई, ठीक है। चलिए <clears throat> उम्मीद करता हूँ आपसे समझ पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे हर्षऊ दीर्घो दीर्घ, यहाँ पे देखो हर्षऊ कार का होता है यू और दीर्घऊ कार का होता है डबल ओ, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे मौ का एम, अब हर्षऊ कार का देखो यू है यू, क का के, अब आकार का, आकार का मैंने आपको बताया था ए होता है, ऊपर देख लेना। <clears throat> मुँह का, अब देखो चूरा, चौ का होता है सी एच, अब देखो हर्षऊ कार का यू, रॉ का होता है आर और आकार का होता है ए, चूरा। अब देखो पुनु, देखो कुछ भी लिखने के लिए मैं इसलिए आपको समझा रहा हूँ। देखो हर्षऊ कार का होता है यू, देख पा रहे हो यू, नौ का होता है एन और दीर्घकार का होता है डबल ओ, ठीक है, पुनु। <clears throat> चुनु, देखो चौ का होता है सी एच, अब हर्षउकार का होता है यू और नौ का होता है एन और दीर्घोकार का होता है डबल ओ, ठीक है। चलिए बहुत ही रोचक वीडियो ये आपके लिए हो रही है, आप बहुत ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों को। अब देखो यहाँ पे री की मात्रा आपको बताओ, री का होता है आर आई, क्या होता है आर आई, वही चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे। <clears throat> देखो कृपा, सबसे पहले क का के, अब क में री लगा है तो आर आई, प का पी, अब आकार का ए, आकार का भी मैंने आपको बताया आकार का ए होता है, <clears throat> ठीक है। कृपा, कृष्णा, क का के और री का आर आई, क्री, यहाँ देखो ये आधा सौ का एस एच और नौ का एन और फिर आकार का देखो ए होता है, कृष्णा। मृग, म का एम और देखो री का आर आई, ग का जी, मृग। तृप्ति, देखो त का टी, यहाँ री का आर आई त्रि, और देखो प का पी और देखो टी का टी और दीर्घ ई का डबल ई आप दे सकते हैं, ठीक है, तृप्ति। <clears throat> चलिए तो हम लोग आगे देखेंगे। अब हम लोग ए की मात्रा देखेंगे। ए का होता है ई, ठीक है, और डबल एकार का होता है ए और आई, वहाँ ऊपर आप देख लेना, ठीक है। <clears throat> देखो केला, क का के, एकार का ई, ल का एल और आकार का ए। कैला, अब देखो के डबल एकार का होता है ए आई, देख लो ए आई ऊपर अब देख लेना, और ल का ए आकार का ए, कैला। सैला, सौ का एस, डबल एकार का ए और आई, ल का एल और आकार का ए, सैला। बेला, देखो ब का बी और सिंगल आकार का ई होता है तो ई, और फिर यहाँ पे ल का एल और आकार का ए, बेला, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे हम लोग देखते हैं कोला। देखो अब ओकार की मात्रा सीखेंगे। ओकार का ओ होता है और डबल ओकार का होता है ए यू या ओ यू, ठीक है। चलिए देखिएगा कोला, क का के, अब देखो ओकार है तो ओ, ल का एल, आकार का ए। गोला, देखो जी, ग का जी और डबल ओकार का ए यू, ल का एल, आकार का ए, गौला। मौला, देखो मौ का एम, डबल ओकार का ओ यू दे सकते हैं, ल का एल और आकार का ए, मौला। कंस, अब देखो अनुस्वार भी आ गया, अनुस्वार का होता है ए और एन, मैंने ऊपर बता दिया। क का के, अनुस्वार का ए और एन और सौ का एस, कंस, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं पंजा, प का पी और अनुस्वार का ए और एन, अनुस्वार का ए और एन होता है, ऊपर आप देख लेना, ज का जे और आकार ए, पंजा। गंजा, ग का जी और ए और एन अनुस्वार का होता है, फिर ज का जे होता है और आकार का ए होता है। अब देखो क, विसर्ग का क्या होता है भाई, ए एच, देखो क और विसर्ग का होता है ए और एच, ठीक है। फिर ग विसर्ग का ए और एच, फिर प विसर्ग का ए और एच, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हैं और सबका नाम आप लिख सकते हैं। तो हिंदी मात्राएं इंग्लिश में कैसे लिखें और नाम हम लोग कैसे लिखेंगे, तो उसके ऊपर ये वीडियो थी। वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर से ज़रूर बताना, अपने दोस्तों को शेयर करना। So thanks for watching, wait for the next video.